दो शब्द। मैं इसे अपना सौभाग्य समझता हूँ कि शुरू से ही मेरी परमार्थ में रुचि थी। गुरुमत और संतमत के साहित्य के प्रति लगन भी थी तथा भजन, सिमरन और निर्मल रहनी वाले महापुरुषों की संगति का भी शौक था। इसके अतिरिक्त मन में यह पूर्ण विश्वास था कि नेकी, सच्चाई एवं नम्रता को धारण करना, गुरबानी का पाठ एवं विचार करना तथा कुल मालिक के किसी नाम का प्रेम पूर्वक सिमरन करना ही आध्यात्मिक जीवन का मूल आधार है। मैंने कभी स्वप्न में भी नहीं सोचा था कि जिस नाम से वृत्ति जोड़ने का गुरु साहिबान और अन्य पूर्ण संतों ने उपदेश दिया है, वह कोई अक्षर ना होकर एक चेतन शक्ति है। एक बार संत बाबा हरनाम सिंह जी, जो नम्रता, प्रेम और दया की मूर्ति थे, मैंने उनके आगे अपने हस्ताक्षरों से युक्त कोई संदेश देने की प्रार्थना की। उन्होंने संदेश दिया, सतगुरु शब्द रूप में मिलेंगे। उनका संदेश तो प्रेम पूर्वक संभाल कर रख लिया, परंतु उनकी रहस्य की बात समझ में नहीं आई। कई वर्षों के पश्चात हुजूर महाराज चरण सिंह जी के सत्संग में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। उन्होंने भी फरमाया कि सच्चा गुरु शब्द है और शब्द या नाम का अभ्यास करने वाले गुरुमुखों की सहायता से लिव को अंदर शब्द गुरु से जोड़ेंगे तो शब्द गुरु सुरत को खींचकर आंतरिक आध्यात्मिक मंडल पार करवाकर परमात्मा में लीन कर देगा। आध्यात्मिकता का वास्तविक उद्देश्य आत्मा को जागृत और निर्मल करना है, ताकि यह परमात्मा से मिलाप कर सके। वास्तविक सेवक सुरत या आत्मा होती है और आंतरिक आध्यात्मिक मंडलों में इसकी सहायता, संभाल और नेतृत्व शब्द गुरु करता है, क्योंकि जो शब्द या नाम सृष्टि का कर्ता और प्रतिपालक है, वही जीव का वास्तविक उद्धारक या मुक्तिदाता भी है। आदि ग्रंथ में फरमाया गया है, नामे ही ते सब किछ हुआ, बिन सतगुर नाम ना जापै। तथा नामे उपजै, नामे बिनसै, नामे सच समाये। और उत्पत परलो सबदे होवै, सबदे ही फिर उपत होवै। हुजूर महाराज जी के इन विचारों के प्रकाश में श्री गुरु ग्रंथ साहब का नई दृष्टि से पाठ किया और भाई गुरदास जी की वाणी पर गंभीरता से विचार किया।
जन्म साखियों की सूक्ष्मता से छानबीन की और शब्दार्थ श्री ग्रंथ साहब में अनहद शब्द, अनहद वाणी, निर्मल नाद आदि पदों के अर्थ देखे। भाई वीर सिंह द्वारा रचे गए श्री गुरु ग्रंथ कोश में और उनके द्वारा किए गए श्री गुरु ग्रंथ साहब की वाणी के अनुवाद में सतनाम, अनहद शब्द, अनहद नाद, अनहद वाणी और पांच शब्द आदि के अर्थों पर विचार किया और संत भाई रणधीर सिंह जी की पुस्तकों का अध्ययन किया। इस खोज और गंभीर विचार के बाद मन में विश्वास हो गया कि प्रभु के लिखने, पढ़ने और बोलने में आने वाले नामों के अतिरिक्त वह शब्द, नाम, वाणी या हुक्म भी है जो इंद्रियों के बजाय आत्मा के अनुभव की वस्तु है और जिसके विषय में गुरु साहिबान का कथन है कि सूरत को इंद्रियों के स्तर से ऊपर उठाकर ही उसका अनुभव किया जा सकता है। ਅੱਖੀ ਬਾਝੋਂ ਵੇਖਣਾ ਵਿਣ ਕੰਨਾਂ ਸੁਣਨਾ, ਪੈਰਾਂ ਬਾਝੋਂ ਚੱਲਣਾ ਵਿਣ ਹੱਥਾਂ ਕਰਨਾ, ਜੀਭੈ ਬਾਝੋਂ ਬੋਲਣਾ ਇਉਂ ਜੀਵਤ ਮਰਨਾ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮ ਪਛਾਣ ਕੈ ਤਉ ਖਸਮੈ ਮਿਲਣਾ। यह शक्ति जो परमात्मा से प्रेम करके सचखंड पहुंचने का वास्तविक साधन है, प्रत्येक जीव के अंदर आंखों के पीछे ध्वनि और प्रकाश के रूप में कार्यशील है। अंतर जोत निरंतर बाणी, साचे साहिब स्यों लिवलाई। इसी शक्ति को परमार्थी भाषा में सच्चा नाम, सच्चा शब्द, सच्ची वाणी, धुर की वाणी, अनहद शब्द, अनहद वाणी, निर्मल नाद, हरि कीर्तन, अकथ कथा आदि कहा गया है। वाणी में इंद्रियों से ऊपर उठने और जीते जी मरने का उपदेश पढ़ते थे तो मन में यह विचार उठता था कि मन को विकारों की ओर से मोड़कर नम्रता धारण करना, अर्थात मन और इंद्रियों को वश में करना ही जीते जी मरना है। बाद में ज्ञान मिला कि ये गूढ़ रहस्यमय वर्णन है, जिनके द्वारा वास्तव में मन और आत्मा को शरीर के नौ द्वारों में से समेटकर और पूर्ण एकाग्रता की अवस्था में सुरत को अंतर में शब्द की ध्वनि में लीन करने का उपदेश दिया गया है, क्योंकि शब्द ही आत्मा को निर्मल बना सकता है। यही इसे खींचकर ऊपर की ओर ले जाता है और इसके द्वारा ही आत्मा मन को वश में करके परमात्मा से मिलाप करने के योग्य बन सकती है। इस पड़ाव को मैं अपने जीवन का सबसे बड़ा मोड़ समझता हूं। इससे यह एहसास हुआ कि हमें पूर्ण संतों की इलाही वाणी को साधारण कविता की भांति नहीं पढ़ना चाहिए।
यह वाणी गंभीर रूहानी रहस्यों से भरी पड़ी है और केवल ऐसे अनुभवी पुरुषों की सहायता से ही इस वाणी की तह तक पहुंचा जा सकता है जिन्होंने इस वाणी के सत्य को अपने जीवन में ढाला हो और जो वाणी के उपदेश पर चलते हुए नाम या वाणी का रूप हो गए हैं। इस पड़ाव पर ही यह अनुभव हुआ कि गुरु साहिबान और अन्य पूर्ण संतों के उपदेश का केंद्र शब्द या नाम है, जो गूढ़ पारमार्थिक अर्थों से परिपूर्ण पद हैं। गुरु साहिबान ने केवल परमेश्वर या नाम को सत्य माना है और संसार की प्रत्येक वस्तु को झूठ कहा है। गुरु साहिब कहते हैं, खोजत खोजत खोजिया नामै बिन कूर, और किरतम नाम कथे तेरी जिहबा, सतनाम तेरा परा पूरबला। सत का अर्थ तीनों कालों में एक रस, एक रंग और एक रूप रहने वाले सार पदार्थ से है। इससे पक्का विश्वास हो गया कि शब्द या नाम किसी भाषा का विशेष शब्द ना होकर कोई रहस्यमय तत्व है। इस दृढ़ विश्वास के आधार पर ही नाम की अंतर्मुख साधना का मार्ग स्वीकार किया। अब यह विश्वास दिन प्रतिदिन बलवान होता जा रहा है कि नाम का मार्ग ही प्रभु भक्ति का, प्रभु द्वारा स्वयं बनाया हुआ एकमात्र सच्चा मार्ग है। इस मार्ग पर चलते हुए ही यह अनुभव हुआ कि जिस नाम को श्री गुरु नानक साहब ने अपने शब्द मोती त मंदर उसरै में मोतियों के महलों, संसार के सबसे सुंदर जीवन साथी, अलौकिक रिद्धियों सिद्धियों और संसार के राजपाट से ऊंचा, निर्मल और सच्ची आत्मिक शांति का मूल स्रोत स्वीकार किया है, वह कोई भाषा का शब्द नहीं। भाई वीर सिंह जी के शब्दों में, नाम वाहेगुरु से अभेद उसकी कोई कला व्यापक वस्तु है जो उसी की भांति माया रहित है और उसी की भांति अलख है। यह मानव हृदय में भी व्यापक है। उसे पाना है तो युक्ति गुरु से मिलती है, जो उसे हृदय में ही दिखा देगा। गुरु किस प्रकार दिखाता है? गुरु प्रसाद से और उसके बताए हुए नाम अभ्यास से। गुरु अर्जुन साहब ने भी फरमाया है, साध संगे हर नाम रंगे, संसार सागर सब तरह।
यह अलख और अगोचर नाम ही सृष्टि की रचना और संभाल करता है और यही भूलोक में आए जीव को अपने साथ वापस सचखंड ले जाने का कार्य करता है। परमात्मा के शब्द या नाम में लीन होकर ही आत्मा से कर्मों और संस्कारों की मैल उतर सकती है तथा अनंत जन्मों से दुखों के मरुस्थल में तप रही आत्मा को सच्ची शांति मिलती है तो अंतर में शब्द से मिलाप करके। आदि ग्रंथ में वर्णन है, पर यह मत पापा के संग, ओ धोपै नावै कै रंग। तृष्णा बूझी अंतर ठंडा, गुर पूरै लै टूटा गंडा। सुरत सबद रित अंतर जागी, अमयो झोल झोल पी जाहे। आध्यात्मिकता प्रेम भक्ति का मार्ग है। दशम गुरु गोबिंद सिंह जी ने फरमाया है, जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो। परंतु उस प्रियतम से प्रेम कैसे किया जाए? जब तक जीवात्मा रूपी स्त्री परमात्मा रूपी पति को नहीं देखती, यह उसके साथ प्रेम कैसे कर सकती है? डॉक्टर बलबीर सिंह जी ने वाणी के उदाहरणों से बहुत सुंदर ढंग से समझाया है कि यह प्रेम सुरत को शब्द का स्पर्श मिलने से जागता और फलता फूलता है। आप कहते हैं, शब्द और सुरत में जो संबंध है वह व्यक्तिगत रिश्ता है। वह ऐसा है जैसे दो हस्तियों में प्रेम होता है। शब्द में व्यक्तित्व है, अपनत्व है, अपनी खुदी है। वह गुरु का रूप है, वह गुरु है। सुरत जीव है, दोनों का प्रेम संबंध है। यह व्यक्तिगत स्तर पर निजी रिश्तेदारी है। यही जाति प्रेम शब्द सुरत संयोग है। गुरु साहिब फरमाते हैं, प्रीत प्रेम तन खच रहया, बीच ना राई होत, चरण कमल मन बेद्यो, बूझन सुरत संजोग। शब्द गुरु का स्वरूप हो जाता है और सुरत जीवात्मा का रूप प्राप्त कर लेती है। रिश्ता प्रेम की तार है जो लिव है। यह ध्यान नित्य बढ़ता है, यह नित्य नवीन है। भाई गुरदास जी कहते हैं, गुरमुख सुख फल पिरम रस होए गुरसिख मेला, सबद सुरत परचाए कै नित ने नवेला।
यह शिक्षा एक सजीव चेतन शिक्षा थी। यह पाठ्य पुस्तकों का निर्जीव शब्द नहीं था। यह एक सजीव तत्व का प्राणों में प्रवेश था। आदि ग्रंथ में जिक्र है, एक सबद मेरा प्राण बसत है, बाहुड़ जन्म ना आवा। यह शब्द और सुरत दो चेतन रूपों का मिलाप था, जिसमें से उपदेश की परंपरा चलती है। गुरु का शिष्य बनने के लिए बस यही उपदेश था। भाई गुरदास जी फरमाते हैं, गुरसिक्खी दा सिखना सबद सुरत सत्संगत सिख है। गुरु नानक साहब ने एक और शब्द गुरु सुरत धुन चेला का कथन किया है, तो दूसरी ओर यह भी कहा है कि संसार सागर में रहते हुए इससे पार जाने का वास्तविक साधन सुरत शब्द का संयोग, अर्थात अपने अंतर में नाम से लिव जोड़ना है। जैसे जल में कमल निरालम मुर्गाई न साणे, सुरत शब्द भव सागर तरियै नानक नाम वखाणे। शब्द या नाम की कमाई सच्चे उल्लास और सच्ची खुशी का सहज मार्ग है, जिसमें किसी प्रकार की बहिर्मुखी करने की आवश्यकता नहीं। आदि ग्रंथ में फरमाया गया है, आनंद भया मेरी माए सतगुरु मैं पाया, सतगुर ता पाया सहज सेती मन वजियां वाधाइयां, राग रतन परवार परियां सबद गावण आईयां, सबदो त गावो हरि केरा मन जिन्नी वसाया, कहे नानक आनंद हुआ सतगुरु मैं पाया। गुरु अर्जुन देव जी का कथन है कि सब धर्मों में श्रेष्ठ धर्म और सब कर्मों में श्रेष्ठ कर्म है परमात्मा के सच्चे नाम से लिव लगाना। सबसे उत्तम उद्यम है पल पल क्षण क्षण परमात्मा के नाम की ध्वनि को सुनना। सभी वाणियों में श्रेष्ठ अमृतवाणी शब्द अर्थात नाम है, और सबसे उत्तम देह वही है जिसके अंदर इस वाणी का प्रवाह जारी हो जाता है। सरब धर्म में श्रेष्ठ धर्म, हर को नाम जप निर्मल करम, सगल क्रिया में उत्तम क्रिया, साध संग दुर्मत मल हिरिया। सगल उदम में उदम भला, हर का नाम जपो जिय सदा। सगल बानी में अमृत बानी, हर को जस सुन रसन बखानी। सगल थान ते ओ ऊतम थान, नानक जेह कट वसै हर नाम।
यह नाम रूपी चिंतामणि हर घट के अंदर है और पूर्ण एकाग्रता की अवस्था में प्राप्त होती है। नाम रूपी अमृत का दिव्य आनंद कहने सुनने से न्यारा है। आदि ग्रंथ में फरमाया गया है, सत्संग अंतर प्रभ डीठा, नाम प्रभु का लागा मीठा। सगल समगरी एकस घट माहे, अनिक रंग नाना दृष्टा है। नौनिद अमृत प्रभ का नाम, देही में इसका विश्राम। सुन समाद अनहत तहनाद, कहन ना जाई अचरज बिस्माद। तिन देखया जिस आप दिखाए, नानक तिस जन सोजी पाए। आप फरमाते हैं, नाम अमूल्य धन है, जिसकी महिमा सब धर्मों और धर्म ग्रंथों में है। यह नाम भक्तों के हृदय में प्रकट है, जिससे सब पापों का नाश हो जाता है। यह धन प्रभु की दया से पूर्ण साधु की शरण लेने से मिलता है। ए निदान जपै मन कोए, सब जुग में ताकी गत होए। गुण गोबिंद नाम तुन बाणी, सिमरित शास्त्र वेद बखाणी। सगल मतांत केवल हर नाम, गोबिंद भगत कै मन बिसराम। कोट अपराध साध संग मिटै, संत कृपा ते जम तै छुटै। जाकै मस्तक करम प्रभ पाए, साध शरण नानक ते आए। फिर कहते हैं, नाम से लिव जोड़ने वाला प्राणी धन्य है। वही प्रभु का सच्चा यश गा रहा है, वही जन्म मरण के बंधनों से मुक्त होता है। उसी का मनुष्य जन्म सफल होता है, उसी का यश लोक और परलोक में फैलता है। उसकी रहनी ही निर्मल बनती है और वही सच्चा साधु कहलाने का अधिकारी बनता है। जीव के हर प्रकार के संशय, भ्रम और भय दूर करके परमात्मा से मिलाने वाला नाम ही सच्ची सुखमनी है। जिस मन बसै सुनै लाए प्रीत, तिस जन आवै हर प्रभ चीत। जन्म मरण ता का दुख निवारै, दुलभ दे तत्काल उदारै। निर्मल शोभा अमृत ताकी बानी, एक नाम मन माहे समानी। दूख रोग बिनसै पै परम, साध नाम निर्मल ताके करम। सब ते ऊच ताकी शोभा बनी, नानक ए गुण नाम सुखमनी।
पंजाबी विश्वविद्यालय पटियाला से अवकाश प्राप्त करने पर नाम का आकर्षण मुझे Radha Soami Satsang Beas ले आया। यहाँ संत सदगुरु की संगति, साध संगत की प्रेम भरी सेवा और विशुद्ध आध्यात्मिक सत्संग का वह शांत वातावरण है जो नाम की कमाई के लिए सुखमय और सुयोग्य प्रतीत हुआ। इस ट्रस्ट ने मुझे प्रकाशन विभाग का कार्य देखने की सेवा प्रदान की। इस क्रम में संत नामदेव, गुरु नानक साहेब, गुरु रविदास जी, संत तुकाराम जी, संत पलटू साहेब, संत दादू दयाल जी, हाथरस के संत तुलसी साहेब जी, साईं बुल्ले शाह और प्रेम दीवानी मीराबाई के जीवन और उपदेश पर आधारित पुस्तकें प्रकाशित की गईं। कबीर साहेब और गोस्वामी तुलसीदास जी से संबंधित भी ऐसी ही पुस्तकें प्रकाशित की जा रही हैं। इन पुस्तकों की तैयारी में निकट संपर्क होने के कारण यह धारणा अधिक बलशाली हो गई कि सब संतों का साझा उपदेश शब्द या नाम की अंतर्मुख आराधना है। शायद इसी कारण गुरु अर्जुन साहब ने गुरु साहिबान के अतिरिक्त अन्य नाम मार्गी संतों की वाणी श्री गुरु ग्रंथ साहब में सम्मिलित की होगी। इसीलिए यह सोचा गया कि क्यों ना नाम के इस महत्वपूर्ण विषय पर भिन्न भिन्न संतों की वाणी पर आधारित खोज से परिपूर्ण एक अलग पुस्तक प्रकाशित की जाए। हुजूर महाराज चरण सिंह जी की आज्ञा और आशीर्वाद से इस संबंध में doctor T R Shangari, doctor Kirpal Singh Khakh, doctor Gurdip Singh Bhandari और Dr. Manmohan Sehgal से परामर्श किया तो ये विद्वान प्रसन्नतापूर्वक ऐसी पुस्तक लिखने के लिए तैयार हो गए। इन विद्वानों ने गुरुमत और संतमत के महत्वपूर्ण विषयों से संबंधित उच्च कोटि की खोज की है। मौलिक पुस्तकें लिखने और कई पारमार्थिक पुस्तकों के अनुवाद का कार्य किया है। डॉक्टर शंगारी ने गुरु नानक का हुक्म सिद्धांत विषय पर, डॉक्टर खाक ने गुरु नानक का नाम सिद्धांत विषय पर, डॉक्टर भंडारी ने गुरु नानक का रचना सिद्धांत विषय पर पीएचडी की उपाधि प्राप्त की है और गुरुमत संबंधी कई पुस्तकें और शोध पत्र लिखे हैं। Dr. Manmohan Sehgal को श्री गुरु नानक काव्य का दार्शनिक तत्व विषय पर खोज के लिए पीएचडी की उपाधि और श्री गुरु ग्रंथ साहिब का सांस्कृतिक अध्ययन विषय पर उच्च खोज के लिए डी लिट की उपाधि से सम्मानित किया गया। उन्होंने बहुत सी पुस्तकें लिखने के अतिरिक्त बड़े परिश्रम से श्री गुरु ग्रंथ साहब की हिंदी टीका भी तैयार की है।
इसके अतिरिक्त विशेष बात यह है कि ये सभी विद्वान नाम मार्ग के अभ्यासी हैं और इन्हें हुजूर महाराज चरण सिंह जी के सीधे मार्गदर्शन का लाभ प्राप्त है। इसीलिए ये हर प्रकार से इस गूढ़ विषय संबंधी खोज करने और इसके निष्कर्ष पुस्तक के रूप में प्रस्तुत करने के योग्य हैं। प्रसन्नता की बात यह है कि वर्षों की लंबी खोज और अनेक बैठकों में विचार इकट्ठे करने के बाद ये विद्वान अपने विचारों को एक पांडुलिपि का रूप देने में सफल हो गए। विद्वानों की एक अन्य समिति ने आलेख को गंभीरतापूर्वक पढ़कर प्रकाशन के लिए स्वीकार किया। इसीलिए आशा की जा सकती है कि यह ऑडियो पुस्तक परमार्थ के इस आवश्यक विषय के संबंध में की गई उच्च स्तर की खोज में अधिक वृद्धि करेगी। पुस्तक की तैयारी में लेखकों ने संसार के अनेक पूर्ण पुरुषों के विचारों से लाभ उठाया है। उन्होंने पुस्तक के एक अध्याय में वैदिक ऋषियों, जैन मुनियों, बौद्ध महात्माओं, यूनानी, चीनी, यहूदी, पारसी, ईसाई, मुस्लिम और सूफी पीर पैगंबरों के अतिरिक्त गुरु साहिबान, गोस्वामी तुलसीदास, संत नामदेव, संत रविदास, मीराबाई, जगजीवन साहेब, संत चरणदास, पलटू साहेब, दादू साहेब, हाथरस के संत तुलसी साहेब और हुजूर स्वामी जी महाराज आदि अनेक संतों के नाम से संबंधित विचार एक स्थान पर इकट्ठे कर दिए हैं, जिससे इस विषय के संबंध में तुलनात्मक खोज के लिए बहुत सहायता मिलेगी। हम सत्संग की ओर से इन लेखकों के बहुत आभारी हैं, जिन्होंने संगत और जिज्ञासुओं के लाभ हेतु इतने परिश्रम से यह रचना तैयार की है। आशा है जिज्ञासु इस पुस्तक में निकाले गए निष्कर्षों पर निरपेक्ष और उदार हृदय से विचार करेंगे। पुस्तक में सुधार के लिए मिलने वाले सुझाव लेखकों को विचार के लिए भेजे जाएंगे। कृपाल सिंह नारंग, अवकाश प्राप्त कुलपति, डेरा बाबा जैमल सिंह, Radha Soami Satsang Beas, 2 अप्रैल 1985।